नमस्कार दोस्तों, हेलो, सलाम, सत श्री अकाल, स्वागत है आपका Bharat Ek Mauj में। सन 2022 चल रहा है। कहा यह गया था कि 2022 के आते आते हम विश्व गुरु बन जाएंगे, सुपर पावर बन जाएंगे। वो सब तो कुछ हुआ नहीं, ये तो अब पुरानी खबर हो गई है। मई शुरू हो गया है, हीट वेव दिल्ली में चल रही है। एजुकेशन, unemployment, gdp, इन सब की बातें करते करते बोर हो चुके हैं लोग। अब एक नया मसला सामने आया है बिजली का। बिजली की कटौती होने वाली है, कमी होने वाली है, जिसकी वजूहात जो हैं कोयले से रिलेटेड हैं। थोड़ी रिसर्च आप भी करें, उससे भी आप में थोड़ी जिज्ञासा उत्पन्न होगी। मेरा काम कुछ और है, क्योंकि हिंदुस्तान में ये सब जो हो रहा है इसके साथ साथ एक चीज़ और हो रही है, मौजा ही मौजा, लेफ्ट राइट सेंटर, मौजा ही मौजा। तो इस बार की मौज लेके मैं आपके सामने आ गया हूँ। मैं हूँ sanjay rajoura और ये है Bharat Ek Mauj. आइए देखते हैं इस बार का एपिसोड। दोस्तों, बिजली के साथ जो होना है वो तो होना है, लेकिन आपको मालूम है कि देश में जो माहौल है वो आ, ये छोटी मोटी चीज़ों के चक्करों में नहीं पड़ता है कि खाना पीना, रहना, रोज़गार और economy और एवरीडे सिक्योरिटी, इन चक्करों में नहीं पड़ता है। देश के आगे सबसे बड़ा मसला जो नेक्स्ट है वो है हिंदी का, कि हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाया जाना चाहिए। इसमें नाना प्रकार के लोग जो है अपनी टिप्पणियां देने आ, आ गए हैं, अपनी ओपिनियन रखने आ गए हैं, क्योंकि भाई सोशल मीडिया है, सबके पास फ़ोन है, अंगूठे हैं, और कोई एकलव्य तो है नहीं कि जिनके अंगूठे कट गए हैं, तो इन सबके अंगूठे हैं तो उस पर टैप करते रहते हैं और टैप कर करके आपको ज़बरदस्ती अपनी ओपिनियन बताते रहते हैं। लेकिन उस पर बाद में आते हैं। एक तो मुझे ये समझाइए कि ये बीजेपी के रियल एस्टेट कंपनी है कि ये खोसला के घोंसला के पहलवान है क्या, जो उन्होंने घर पे कब्जा करके रखा हुआ है, कि ये जब देखो ये ताना मारने लगते हैं कि जिसको ये नहीं करना वो इंडिया से बाहर चला जाए, जिसको फलाना नहीं करना वो इंडिया से बाहर चला जाए। हैं। अब ये बीजेपी के कोई संजय निषाद नाम है इनका, यूपी के हैं बीजेपी के लीडर आ, लीडर आ, उन्होंने कहा है जिनको हिंदी बोलनी नहीं आती वो हिंदुस्तान से बाहर चले जाएं। मतलब क्या ये प्रॉपर्टी डीलर हैं क्या? मतलब इनके पास हिंदुस्तान की लीज है क्या कि मतलब खरीद रखा है इन्होंने हिंदुस्तान? और वही क्या खोसला के घोंसला के पहलवान है क्या ये कि यार हमने कब्जा कर रखा है, लाठी लेके नहीं नहीं दे रहे फूफा, निकलो यहाँ से। भाई इनके जैसे वो, वो कवि ने कहा भी है किसी के बाप का हिंदुस्तान थोड़ी है यार, बात बात पे यहाँ से निकल जाओ और ये नहीं आता बाहर चले जाओ। भाई बाहर कहाँ चले जाएं भाई, सब तो इतने करप्ट हैं नहीं, जैसे वो स्वामी था एक नकली, वो अपना आइलैंड बना के चला गया, हम कहाँ चले जाएं भैया? हमें तो खैर हिंदी आती है, हम तो बच्चे हैं हैं लेकिन बड़े सारे इतने लोग हैं। अब बचेगा कौन? मतलब ये हरियाणा, यूपी, राजस्थान और ये दो तीन चीज़ें बच के बाकी सारा हिंदुस्तान बाहर ही चला जाए। और जाए कहाँ? मतलब आपको पता है कि वीज़ा चाहिए होता है आजकल जाने के लिए, मतलब बीजेपी को शायद पता नहीं है कि ऐसे ही नहीं जा सकते, वीज़ा चाहिए होता है, किसी कंट्री को आपको बुलाना होता है, तो आप कहाँ भेजना चाह रहे हो? अपनी, अपना कोई लॉजिकल आप एक्सप्लेनेशन दे तो हम सोचे भी कि भैया हाँ ये इनका, इनकी बात ठीक है, यहाँ चले जाओ वहाँ चले जाओ, ये रास्ता ओपन है। बहरहाल ये इनका रोज़मर्रा के आते हैं, भगाते रहते हैं, आगे बढ़ते हैं। एक bollywood के बहुत पुराने एक्टर हैं, अब तो पुराने ही बोलूँगा मैं, ajay devgan, उन्होंने भी अपनी टिप्पणी दे डाली हिंदी के ऊपर कि हिंदी तो राष्ट्रभाषा है। अब ये ajay devgan वो हैं जिन्होंने अपने नाम की स्पेलिंग भी, आ, स्पेलिंग क्या, वो जो, जो उनके नाम सरनेम में जो अल्फ़ाबेट हैं, न्यूमेरल, न्यूमरोलॉजिस्ट ने इनको बताया कि आप ना एक इसमें से अक्षर हटा लें तो आपकी फिल्में हिट होने लग जाएंगी। मतलब कोई भी अकलमंद आदमी कहेगा कि भाई अच्छी फिल्में चूज़ कर, अच्छी स्क्रिप्ट चूज़ कर, अच्छा डायरेक्टर चूज़ कर, अच्छी एक्टिंग कर ले, सीख ले कुछ, तो फिल्में हिट होंगी। उन्होंने बोला कि नहीं अक्षर हटा लो तो आपकी फिल्में हिट होने लग जाएंगी, और ajay devgan ने वो करके अक्षर हटा लिया। अब आपको पता है न्यूमरोलॉजी का कोई साइंटिफिक एविडेंस तो है नहीं, कोई साइंटिफिक बेसिस भी नहीं है इसका। और ajay devgan न्यूमर-, न्यूमरोलॉजिस्ट से सलाह लेते हैं। मुन्ना भाई एमबीबीएस का एक सीन उसमें देखा होगा जिसमें एक, अ, शादी के मंडप में जो है फैमिली बाबा आके बोलता है अभी जो है, अ, आपके मुहूर्त ठीक नहीं चल रहे हैं। मतलब एक अंधविश्वास, अ, के चलते इन्होंने नाम ही बदल लिया। अब ये ज्ञान देने आए हैं कि राष्ट्रभाषा है हिंदी। जिसने भी ढंग से सिविक्स पढ़ी है, जिसको भी हिंदुस्तान के बारे में मालूम है, उसको मालूम है कि हिंदी राष्ट्रभाषा नहीं है। हिंदी बहुत सारी भाषाओं में से एक भाषा है। हमारे जो करेंसी नोट्स हैं उनके ऊपर भी इतनी सारी भाषाएं लिखी हुई हैं, उसमें से हिंदी सिर्फ एक है। और ajay devgan खुद, अ, रहता है ये बॉम्बे में, बीवी इनकी बंगाली हैं। जब भी किसी इंटरव्यू में इनको देखो तो ये अंग्रेजी में बात कर रहे होते हैं। इनके बच्चे जो हैं वो अंग्रेजी स्कूलों में पढ़ रहे हैं और बहुत मुमकिन है कि अपनी थोड़ी सी पढ़ाई पूरी करने के बाद ये अपनी प्रिविलेज और बाप के पैसे के चलते किसी फॉरेन यूनिवर्सिटी में पढ़ाई करने भी चले जाएंगे और वहाँ हिंदी में तो पढ़ेंगे नहीं है। लेकिन इन्होंने यहाँ पे भी मतलब शगुफा छोड़ दिया कि हिंदी होनी चाहिए। खुद ये फिल्में हिंदी में करते हैं। हालांकि ये भी थोड़ा डाउटफुल है क्योंकि इनकी जो सबसे ज़्यादा हिट सिंघम सीरीज़ है उसमें आधी तो ये मराठी बोल रहे होते हैं। अब ये कह रहे हैं कि हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाओ, तो ajay devgan भैया ये बताओ कौन सी वाली हिंदी? यूपी में जिसको कह रहे, कह रहे होते हैं कहाँ को जाए, हरियाणा में उसे कहते हैं कित जान लाग रहा। अब दोनों ही हिंदी हैं भैया। 25 किलोमीटर उधर जाओ तो हिंदी बदल जाती है, 25 किलोमीटर उधर जाओ तो हिंदी बदल जाती है। कौन सी वाली हिंदी को आपने राष्ट्रभाषा घोषित करवाना है या झंडे वाला वाली जो हिंदी है उसको राष्ट्रभाषा घोषित करवाना है? आपसे ये सवाल करना मुझे फजूल ही लग रहा है क्योंकि जवाब आपके पास होगा नहीं। आपको, क्योंकि आप फिल्में हिंदी में बनाते हो तो आपको ये फिक्र हो रही है कि भाई साउथ की फिल्में जो हैं वो हमारे ऊपर कब्जा ना कर लें आके, क्योंकि वो अच्छी फिल्में बना रहे हैं, हिट भी हो रही है उनकी फिल्में। आपको लग रहा है हिंदी राष्ट्रभाषा बन जाएगी तो मेरी फिल्मों का तो जो जज्बा है वो कहीं और ही पहुंच जाएगा।
ajay devgan जी, अगर आप स्कूल में ये जो दो मोटरसाइकिलों पे एक टांग इधर रख के और एक टांग इधर रख के की प्रैक्टिस ना करके थोड़ा सा थोड़ा सा मतलब प्राइमरी स्कूल सिविक्स पढ़ लेते ना, तो आप इस तरह की ना ये बेबुनियादी अहमकाना बात नहीं करते। मेरे को आपसे एक्चुअली ना सिंपैथी है, क्योंकि आपके तो घर में हिंदी नहीं चलती यार। अब ये हिंदी की जो डिबेट चल रही है, आपको पता है अभी मोमेंटरी डिबेट होती है कुछ, मतलब यूपी इलेक्शन से पहले हिजाब की डिबेट चली थी, यूपी इलेक्शन होते ही हिजाब का मुद्दा ही गायब है, तो अभी हिंदी का मुद्दा आ गया है। अब हमारे देश के एक बहुत बड़ी समाज सेवक, बहुत बड़ी एक्टिविस्ट, बहुत बड़ी बुद्धिजीवी kangana ranaut जी हैं, जो कभी-कभी एक्टिंग भी कर लेती हैं। उन्होंने भी सो-, सोचा कि यार ये कैसे मौका मेरे हाथ से निकलता जा रहा है, इसमें क्यों नहीं मैंने अब अपना तुरुप का इक्का फेंक के मारा, और ajay devgan ने ये हिंदी बोल दिया, तो उन्होंने भी आके बीच में गोताखोरी कर ली। उन्होंने भी बोला आके भाई तुम हिंदी की बात कर रहे हो, मैं तो नहले पे दहला मारती हूँ, हिंदी क्या छोड़ो, sanskrit को इंडिया की national language होना चाहिए है। मैं कंग-, और kangana ranaut जब sanskrit के बारे में ये बात बोल रही थी तो अगर आप वो इंटरव्यू देखें उसमें 90% वो अंग्रेजी में बात कर रही हैं और बाकी, बाकी का बचा कुछ 10% मिली जुली अंग्रेजी हिंदी में बात कर रही है। कंगना जी आपको sanskrit का इतना ही शौक हो रहा है तो एक इंटरव्यू sanskrit में दे दो, क्योंकि फिल्म तो आपको मिलेगी नहीं, sanskrit की फिल्म बनेगी भी नहीं, और बनेगी भी तो कोई देखेगा भी नहीं क्योंकि किसी को समझ में नहीं आने वाली है। ठीक है, आप एक इंटरव्यू sanskrit में दे दो और उस इंटरव्यू को छोड़ो, एक क्वेश्चन ही sanskrit में दे दो कि सबसे पुरानी लैंग्वेज sanskrit है तो उसे national language होना चाहिए। मेरे को दोस्तों मजा इस बात में आता है कि इन लोगों में मतलब जब इस तरह की बेवकूफ़ाना बातें कर रहे होते हैं कैमरा के सामने, इनका कॉन्फिडेंस लेवल जो है स्काई हाई होता है। मतलब देश का जो आईक्यू है वो बहुत ही नीचे गिर गया है कि मूर्खता की बात करते हुए बंदा प्राउड फील कर रहा होता है। इतना, इतना प्राउड फील कर रही थी वो ये बोलते वक्त जितना proud Einstein photo electric effect discover करने के बाद नहीं कर रहा होगा, रिचर्ड फाइनमैन नोबेल प्राइज मिलने के बाद नहीं कर रहा होगा, है मुंशी प्रेमचंद ने गोदान लिखी उसके बाद उनको इतना जो है घमंड नहीं महसूस होगा जितना kangana ranaut को ये बोलते वो आता है। मैं तो कहती हूं कि sanskrit को why not, sanskrit को why not, अब ये why not अंग्रेजी में है, है ये कॉन्फिडेंस ये लाते कहां से हैं? भैया अपनी जबान केसरी करके हमने भी देखी है, लेकिन इतनी मूर्खता की बातें हमारे मुंह से नहीं निकली।
अगर मैं मेरे हाथ में होगा तो I think Sanskrit is the legitimate language जिसके से जर्मन भी आई हुई है, इंग्लिश, फ्रेंच सब sanskrit से स्टेम आउट हुए हैं। Why don't we have Sanskrit as the national language? Why it is not mandatory in schools? I don't know that.
जैसा कि दोस्तों मैंने अभी बताया कि देश का जो एक जेनेरिक आईक्यू है ना वो थोड़ा नीचे होता चला जा रहा है और इसके लिए सरकार बड़ी मेहनत कर रही है, बहुत ईमानदारी से काम कर रही है कि आपकी बुद्धि को थोड़ा सा कम करा जा सके, आपको हिस्ट्री की समझ थोड़ी कम करी जा सके। जैसे सीबीएसई का करिकुलम, अ, चेंज करा गया, आपने भी सुना होगा, उसके बारे में मैं क्या बोलूँ, दुनिया भर बात कर रही है। कुछ चीज़ों के रेफरेंस को हटा दिया गया है अपनी सहूलियत के हिसाब से। तो भर, भरपूर कोशिश है सरकार की कि जो एक, एक आईक्यू लेवल है इस मुल्क के अवाम का उसको थोड़ा कम कर दिया जाए। और फिर क्या होगा कि लोग ना अजीब अजीब किस्म के, अ, जो आपके सामने ना फैक्ट्स लेके आएंगे, फैक्ट, सो कॉल्ड फैक्ट्स लेके आएंगे और बोलेंगे कि no history book will ever tell you this.
और एक अजीब सा फैक्ट ला के देंगे। मेरा सवाल ये है कि भैया if no no history book is ever telling this, तो तेरे को कहां से पता चल गया? कहां से समुद्र के नीचे से तू क्या उठा के लेके आ गया? वहां पे कोई पर्चा पड़ा हुआ था जिसको तू उठा के लेके आया, या तू फर्रा लेके पैदा हुआ था ऊपर से कि ये किताब में नहीं मिलेगा, यहां से फर्रा ये पकड़ ले, इसमें देख ये लिखा हुआ है और इधर वो किसी किताब में नहीं मिलेगा। अच्छे अच्छे लोग जानते हैं कि अगर हिस्ट्री की किताब में कोई चीज़ आपको नहीं बताई गई है तो ज़्यादा चांस ये है कि वो चीज़ कभी हुई ही नहीं है। नहीं हुई होती तो दुनिया की कहीं ना कहीं किसी किताब में तो आपको मिल ही जाती। मतलब अदरवाइज आपका ज्ञान का सोर्स क्या है? हैं, ये इस तरीके से आपको एक वो एक तस्वीर चलती हुई मिल रही होगी, कोई ललित आदित्य करके कोई एक राजा है जिसने जो है मतलब इंडिया का इतना एक्सपेंशन कर दिया था कि वो कैस्पियन सी, टर्की शर्की, पता नहीं रोम शोम तक पहुंच गया, ऊपर मंगोलिया शंगोलिया तक पहुंच गया, तलवार लगी और राजा की तस्वीर भी है, ठीक है, और उसमें यह भी लिखा हुआ है कि no history book will ever tell you this because Pakistan funded the West. कोई लॉजिक है? पाकिस्तान फंडेड द वेस्ट, जब से पाकिस्तान बना है वेस्ट उसे फंड कर रहा है, लेकिन ये कौन महारथी आ गए जो ये बोल रहे हैं Pakistan is funding the West? भाई साहब वेस्ट में जो जो लोग, जिन लोगों ने शुरुआती दौर में पाकिस्तान को फंडिंग देनी शुरू करी थी, उनको अगर ये बात सुनने को मिल जाए तो अपनी कब्रों में करवटें लेने लग जाएंगे, हैं पाकिस्तान ने हमें फंड किया। अलबत्ता बात यह है कि पाकिस्तान को तो शुरू से ही फंडिंग के सहारे तो उनकी economy चली चले जा रही है यार, और पाकिस्तान नौ नौ बल्लियां उछल रहा है इस बात पे, क्या क्या कि हाँ देखो हमने वेस्ट को फंड किया, हमने वेस्ट को फंड किया। कहां से लाते हो यार ये सब चीजें आप? दोस्तों क्योंकि मौजों का देश है और इस शो का नाम भी Bharat Ek Mauj है, तो इस बार की मौज में सबसे मज़ेदार बात आपको बताता हूं कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के जो सीईओ हैं आशीष चौहान, उन्होंने आईआईएम कैलकाटा में एक बात कही कि जो अभी कोविड का क्राइसिस हुआ था इसके दौरान मोदी जी ने जो काम किया लोगों को राशन पहुंचाने के लिए, उसके उनके एफर्ट के लिए जो है ना उनको नोबेल पीस प्राइज के लिए कंसिडर किया जाना चाहिए।
In 2020, 2021 and 2022. Does it mean that Nobel Peace Prize Committee will seriously look at the Indian Prime Minister, Mr. Narendra Modi, and Indian government's humanitarian achievement for awarding Nobel Peace Prize? It remains to be seen.
मैं कह रहा हूं कोई प्राइज मत छोड़ो यार, दुनिया में जितने भी प्राइज है ना, जहां जाओ किसी दूर किसी कंट्री के आरडब्ल्यूए एसोसिएशन में भी बेस्ट प्रेसिडेंट कोई रहा हो आरडब्ल्यूए का, किसी अफ्रीका के कोने की किसी कंट्री का, वो प्राइज भी इनको ही दिलवा दो। हैं जितने भी स्कूल कॉलेज इंडिया में बने उनके ग्रुप में हाउस में कैप्टन भी इनको बनवा दो, क्लास में मॉनिटर भी इनको बनवा दो, ठीक है, जितने भी अर्जुन अवार्ड आगे मिलने वाले हैं वो सब इनको दिलवा दो। नोबेल पीस प्राइज क्यों, नोबेल प्राइज फिजिक्स का भी इनको दिलवा दो, केमिस्ट्री का भी इनको दिलवा दो, और भी बहुत ज़्यादा मैग्सेसे अवार्ड भी इनको दिलवा दो। कोई छोड़ो मत, छोटे से छोटा अवार्ड से लेके बड़े से बड़ा अवार्ड तक सब अवार्ड इनको मिल जाने चाहिए। क्योंकि अगर नरेंद्र मोदी जी का नाम पीस प्राइज के, नोबेल पीस प्राइज के लिए कंसिडर करा जा रहा है, तो फिर जो मेरे ख्याल से ajay devgan के न्यूमरोलॉजिस्ट को भी ना नोबेल प्राइज फॉर फिजिक्स के लिए कंसिडर किया जाना चाहिए।
तो दोस्तों ये था इस बार का Bharat Ek Mauj. अपने आंख कान खोले रखिए, देखते रहिए आपके आसपास किस तरह से आपके आईक्यू को कम करने की कोशिश करी जा रही है और बहुत ईमानदारी से करी जा रही है। अगर आप कम कराने का मन है तो प्लीज़ टीवी न्यूज़ देखना शुरू कर दीजिए, अखबार पढ़ना शुरू कर दीजिए और आपकी आईक्यू अपने आप से कम हो जाएगी। बाकी मेरा काम ये है कि मैं उसको थोड़ा पोक करता रहूँ, आपके सामने इस देश में होने वाली मौजें लाता रहूँ और इस बार की मौजें आपके सामने ये थी और इसी के साथ ये वाला एपिसोड करता हूँ समाप्त। आगे देखते हैं आपसे कब मुलाकात होती है।
रे जनता ऊंच नीच के पापड़े में लड़ते पड़ते गोल, फिर भी बाज न आए बंदर बाट के झोल। संत मंत्री पुलिस कलेक्टर सभी कड़ा माडोल, ज्ञान में खोट न आए Bharat Ek Mauj. रे पीटी उषा पीछे छोड़े मलिया मोदी मेल,
चौकीदार जो दिन में सो गया
बन गए देश की रेल। अरे चटनी एक ऐसी भैया स्वाद सभी सभी रोल, मजे में फिर भी ले चटकारे Bharat Ek Mauj. अरे चड्डी गई खजूर पे और मौसम हो गया है सोस, महाभारत के काल में हो गई इंटरनेट की खोज। पहलू का सिमर अकबर मांगे जान के भिक्षा रोज, अरे काठ के उल्लू बन गए राजा Bharat Ek Mauj. अरे मन की बात करे हर संडे बिना किसी के रोक,
आम नागरिक कुछ भी बोले
लो आ गई
जन कीड़ों की फौज।
अब देश में पढ़ना लिखना हो गया टैक्स पेयर पे बोझ, पर कावड़ियों पे फूल की चादर Bharat Ek Mauj. अरे Bharat Ek Mauj, अरे Bharat Ek Mauj, अरे Bharat Ek Mauj, अरे Bharat Ek Mauj.
अरे।